हेलो नमस्ते, मेरा नाम प्रशांत है। सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद चैनल पर आने के लिए। और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं Federal Court. देखो, आप जब भी हिस्ट्री पढ़ते हो ना, मेरा एडवाइस आपके लिए ये है, आप जब भी हिस्ट्री पढ़ते हो तो आप मन में क्वेश्चन करो, आखिर Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट कब हुआ, कहाँ हुआ, कैसे हुआ, किसने किया। तो ये जब अपने मन में आप क्वेश्चन करोगे ना, कब, कहाँ, क्यों, कैसे, तो आपको पढ़ने में मजा आएगा, इंटरेस्ट डेवलप होगा। हाँ भाई, आखिर Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट कैसे हुआ था, किसके द्वारा हुआ था, कब हुआ था। तो ये जो कुछ क्वेश्चंस हैं ना आपके मन में, आज तो मैं ये सारा क्वेश्चन सॉल्व करूंगा, लेकिन आप कोई भी टॉपिक जब भी पढ़ते हो, यदि आपको इंटरेस्ट नहीं आता है ना पढ़ने में, बस आप ये करो, क्वेश्चंस पूछो। जैसे क्वेश्चन पूछोगे कब, क्यों, कहाँ, कैसे, आपको ऑटोमेटिक इंटरेस्ट आएगा। चलो ठीक है, आज हम लोग पढ़ेंगे Federal Court. देखो, जब भी आप हिस्ट्री पढ़ते हो ना, आपको ये पता होना चाहिए आखिर ये कहानी जो हिस्ट्री में ऑलवेज हम लोग पास्ट की कहानी पढ़ते हैं, बीता हुआ कल की कहानी पढ़ते हैं, पास्ट में जो भी इवेंट होता है, जो भी घटना घटती है, उसकी पढ़ाई करते हैं हम लोग हिस्ट्री में। तो देखो, यहाँ हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, Legal History. Legal History में हम लोग बेसिकली लीगल के बारे में पढ़ेंगे, कोर्ट के बारे में पढ़ेंगे, है ना। तो आज हम लोग पढ़ने वाले Federal Court. तो देखो, ये कहानी जो है आप 1935 से स्टार्ट हो गए, 1937 पे खत्म हो जाएगा, और ये थोड़ा सा 1937 से भी आगे चलेगा 1950 तक। अब Federal Court को आपको इजीली समझना, पहले तो मैं दिखाऊंगा कहानी हम लोग कहाँ की पढ़ रहे हैं। तो हम लोग कहानी इंडिया की पढ़ रहे हैं। देखो, उस टाइम पे ना इंडिया ऐसा दिखता था, ये जितना आप पिंक कलर में देख रहे हो ना, ये सारा ब्रिटिश इंडिया है, और रेस्ट जो आप येलो में देख रहे हो ये सारा प्रेसिडेंसी टाउन है। सॉरी सॉरी प्रेसिडेंसी नहीं, ये प्रिंसली स्टेट है। आप जितना भी पिंक में देख रहे हो ये सब ब्रिटिश इंडिया है, आ, येलो में जो भी आप देख रहे हो ये सारा प्रिंसली स्टेट है, ठीक है। तो हम लोग देखेंगे यहाँ पे दिल्ली में अभी आप देखोगे एस्टैब्लिशमेंट होगा Federal Court का। तो हम लोग चलते हैं अब अपने टॉपिक पे। देखो, आप सिंपल यदि Federal Court को आपको समझना है ना, आज के टाइम पे हमारा सबसे बड़ा कोर्ट कौन सा होता है, एपेक्स कोर्ट कौन सा होता है, तो Supreme Court. I hope आप लॉ पढ़ रहे हो तो इतना तो पता होगा, है ना। तो Supreme Court हमारा एपेक्स कोर्ट है। Federal Court को आपको समझना है तो आप ये समझो कि 1950 से पहले ये Supreme Court ही था Federal Court. सिंपल, सबसे सिंपल, सबसे आसान यदि आपको Federal Court को समझना है तो ये समझो 1950 में जब Constitution हमारे देश में लागू हो जाता है, उसके बाद ना Supreme Court का एस्टैब्लिशमेंट होता है। तो उससे पहले जो ये बिल्डिंग देख रहे हो ये Federal Court हुआ करता था। Federal Court, ये Federal Court ही 1950 में चेंज होके क्या बन जाता है, Supreme Court. सिंपल, सबसे इजी, सबसे सिंपल। चलो Federal Court के बारे में लोग देखते हैं। देखो, Federal Court का जो एस्टैब्लिशमेंट हुआ था ना, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसके अंदर प्रोविजन था Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट का। और Federal Court ये जो आप देख रहे हो ना, इसका एस्टैब्लिशमेंट फाइनली जाके इनोग्रेट किस ईयर में होता है, ये 1937 में होता है। और ये तब तक फंक्शन करता है, तब तक काम करता है जब तक ये कोर्ट Supreme Court ना बन जाए, तब तक। और Supreme Court कब बनता है? 1950 में। तो बेसिकली आप ये समझो 1937 से लेके 1950 तक ये कोर्ट काम करता है, ऑलमोस्ट 12 ईयर ये कोर्ट काम करता है। ये बेसिक था कुछ। अब हम लोग देखो हिस्ट्री आप जब भी पढ़ते हो ना उसको टाइमलाइन से समझो। मतलब हम लोग कहानी यदि 1937 की पढ़ रहे हैं तो उससे पहले क्या सिस्टम था। जैसे आपने पढ़ा कि 1937 में ये कोर्ट तब से चलना स्टार्ट हो जाता है और 1935 में ये कोर्ट का एस्टैब्लिशमेंट होता है, तो आखिर सर उस टाइम पे कोर्ट सिस्टम कैसा था, कौन-कौन सा कोर्ट चलता था, ये भी तो हम लोग को पता होना चाहिए। तो हम लोग थोड़ा सा ये देखेंगे, है ना। तो देखो 1937, यहाँ मैंने टाइमलाइन दे दिया है, आप देख सकते हो यहाँ पर टाइमलाइन है। <clears throat> देखो 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है और इस एक्ट के थो-, इस एक्ट के अकॉर्डिंग, इस एक्ट में प्रोविजन था सेक्शन 200, ठीक है, 200 सेक्शन में ये प्रोविजन था किसका, establishment of federal court of India, ठीक है। ये 1935 में प्रोविजन आता है और 1937 में दिल्ली में ये कोर्ट जाके इनोग्रेट होता है। क्लियर। अब देखो सर 1935 में ये एक्ट आया तो उस टाइम पे क्या सिस्टम था कोर्ट का, तो उस टाइम पे कोर्ट में ये चलता था, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में आपको पता है सिविल और क्रिमिनल हो जाएगा, इधर सिविल और क्रिमिनल हो जाएगा, क्रिमिनल में मजिस्ट्रेट, इधर मुंसिफ, ये वाला सिस्टम चल रहा था। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट चल रहा था। उसके ऊपर जब यहां से अपील जाता था हाई कोर्ट में, हाई कोर्ट से फिर, फिर कहां जाता था, प्रिवी काउंसिल में। ये सिस्टम कोर्ट सिस्टम चल रहा था कब की, 1935 की मैं आपको बात बता रहा हूं। अभी हम लोग कहाँ हैं, 2022 में। हम लोग अभी थोड़ा कोर्ट सिस्टम, अभी तो अपने यहाँ देखते हो ना डिस्ट्रिक्ट लेवल पे सबऑर्डिनेट कोर्ट होता है, उसमें सिविल क्रिमिनल बट जाता है। प्रीवियस वीडियो में मैंने डिस्कस भी किया है उसको। तो फिर वहां से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से Supreme Court, अभी का सिस्टम ये है। तो 1935 में भी थोड़ा बहुत ऐसा, थोड़ा बहुत नहीं पूरा पूरी ऐसा ही सिस्टम था, है ना। और आपने पढ़ा था, आपने ये पढ़ा था नाइनटीन, सॉरी, 1861 में, 1861 में दो कोर्ट चलता था, company court and East India company court और British crown court. British crown court supreme court होता था और सदर अदालत में एक होता था सदर दीवानी अदालत, सदर निजामत अदालत, जो कि कंपनी कोर्ट होता था, याद है ना आपको। और इन दोनों को मिला के क्या बना दिया गया था, हाई कोर्ट। 1861 के हाई कोर्ट एक्ट में आपने पढ़ा था, इंडियन हाई कोर्ट एक्ट में, I hope आपको याद हो, है ना।
चलो ठीक है, बेसिकली अभी का कोर्ट सिस्टम आप ये समझो, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से हाई कोर्ट, हाई कोर्ट से प्रीवी काउंसिल, ऐसा चल रहा था इस टाइम का बात है। अब सवाल ये है कि सर इसका जरूरत क्यों पड़ा, आखिर Federal Court का नीड क्यों था, क्यों लाया गया 1935 के एक्ट में, इसको क्यों ऐड करा गया? तो ये हम लोग थोड़ी देर में पढ़ेंगे। हम लोग थोड़ा सा आगे और चलते हैं। अभी आपने ये देख लिया 1935 में कोर्ट का सिस्टम क्या था इंडिया में, सर इतने लेवल पे कोर्ट चल रहा था। हाई कोर्ट जब हमारे पास ऑलरेडी था तो Supreme Court sorry Federal Court क्यों लाया गया, है ना? तो हम लोग देखेंगे। चलो अब हम लोग देखते हैं कि आखिर 1935 में ये जो एक्ट आया, इस एक्ट में <clears throat> इस एक्ट में क्यों ऐड करा गया, है ना, क्यों ऐड करा गया हम लोग देखेंगे। इस एक्ट में इस प्रोविजन को क्यों डाला गया Federal Court का, ये हम लोग अब देखने वाले हैं ना। चलो ये टाइमलाइन आपको बहुत हेल्प करेगा, आप इसको थोड़ा स्क्रीनशॉट तो नहीं, मैं पीडीएफ जो भी मैं पढ़ाऊंगा, जो भी पढ़ाऊंगा इन सारे का पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डालता हूं, तो आप वहां से जाके डाउनलोड कर सकते हो। एनीवे मैं पीडीएफ का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो वहां से भी आप जा सकते हो। नहीं तो सिंपली आप Lawyer Prashant लिखोगे, ये देखो जिसका चैनल का नाम है ना यूट्यूब, एग्जैक्टली वैसा ही जब आप Lawyer Prashant लिखोगे टेलीग्राम पे चैनल आ जाएगा और वहाँ जाकर आप ईजिली डाउनलोड कर सकते हो सेशन का पीडीएफ। चलो ठीक है, तो देखो 1921 में, देखो ये आता कब है, 1935 में ना, हम लोग थोड़ा सा पीछे चलेंगे, है ना। देखो 1921 में एक लॉयर थे जिनका नाम था हरि सिंह गौर, ठीक है, ये वकील थे, लॉयर थे। तो इन्होंने सबसे पहली बार Legal History में ये रियलाइज करते हैं कि इंडिया में ही एक ऐसा कोर्ट होना चाहिए जहां पे फाइनल अपील होना। जैसे देखो इंडिया में क्या होता था, फाइनल अपील कहाँ जाता था, आपने अभी जस्ट देखा था ना, इंडिया में सर फाइनल अपील कहाँ जाता था, ये देखो इंडिया में फाइनल अपील जाता था प्रीवी काउंसिल में, प्रीवी काउंसिल में जाता था। तो इस चीज को ये ऑब्जर्व करते हैं और ये हरि सिंह बोलते हैं, <clears throat> कहाँ गया भाई पेन, हाँ हाँ, ये हरि सिंह गौर जी बोलते हैं, ये ऑब्जर्व करता है, ऐसा रियलाइज करते हैं कि ये जो प्रीवी काउंसिल के जगह पे फाइनल अपील के लिए कोई एक कोर्ट होना चाहिए। हम लोग प्रीवी काउंसिल क्यों जाएंगे इतना दूर, इंडिया से इतना दूर है, इतना पैसा खर्च होगा, एक कोर्ट में पाँच पाँच साल लग जाएगा। यहाँ से जो भी इंडियन हाई कोर्ट से जो भी अपील होता है हम लोग प्रीवी काउंसिल इंग्लैंड जाते हैं। तो इंडिया में एक उसके जगह पे प्रीवी काउंसिल के जगह पे एक फाइनल अपील के लिए कोर्ट होना चाहिए, ऐसा इनको रियलाइज होता है। और ये जब रियलाइज होता है, ये जाके 1921 में, देखो कब, 1921 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली, हमारे देश का जो लेजिस्लेटिव असेंबली, वहां पे एक रिजोल्यूशन इंट्रोड्यूस कर देते हैं, एक रिजोल्यूशन ये इंट्रोड्यूस कर देते हैं। तो आप इस कहानी को ध्यान रखोगे ना तो आपको बहुत हेल्प होगा। देखो हम लोग जैसे ये रेजोल्यूशन लाते हैं ना, बहुत दिन तक डिबेट उबेट होता है, फिर फिर माहौल ठंडा हो जाता है। फिर उसके बाद एक पर्सन और थे बी आर पुरी साहब। बी आर पुरी साहब के द्वारा भी एक इंटर, एक रेजोल्यूशन लाया जाता है। और रेजोल्यूशन किस चीज के लिए लाते हैं? Establishment of Supreme Court in India. ये रेजोल्यूशन भी लाते हैं कि Supreme Court होना चाहिए इंडिया के लिए, Supreme Court का एस्टैब्लिशमेंट होना चाहिए इंडिया के लिए। और ये कहाँ पे लाते हैं भाई? Legislative assembly of India, same उसी टाइम पे। लेकिन ये उसके 10 साल बाद लगभग जब माहौल ठंडा हो जाता है, ये देखो 1921 के बाद जब माहौल ठंडा होता है बहुत टाइम बाद, फिर 1931 1932 के आसपास ये पर्सन जो थे बी आर पुरी साहब, ये रेजोल्यूशन लाते हैं। और कहाँ पे? लेजिस्लेटिव असेंबली। और कब? ड्यूरिंग द पीरियड ऑफ, ये अभी मैंने बता दिया, मतलब सेकेंड से third session of the round table conference जो हो रहा था उसके दोनों के बीच में ये लाते हैं, ठीक है। और देखो फॉर्चुनेटली ये लेजिस्लेटिव असेंबली में जो ये पुरी साहब लाते हैं रेजोल्यूशन, ये पास हो जाता है। 1931 से 1932 के बीच में इंडियन लेजिस्लेटिव असेंबली में ये रेजोल्यूशन पास हो जाता है कि हाँ इंडिया में भी Supreme Court होना चाहिए, ठीक है, इंडिया में Supreme Court होना चाहिए, ये रेजोल्यूशन पास हो जाता है। फिर देखो बोथ पार्लियामेंट, ब्रिटिश पार्लियामेंट के दोनों हाउस में ज्वाइंट सिलेक्ट कमेटी इस रिपोर्ट मतलब रिकमेंडेशन देती है कि हाँ एस्टैब्लिशमेंट होना चाहिए, एक Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट होना चाहिए इंडिया में, ठीक है। और इसी के accordingly British parliament government of India act 1935 pass करती है और उसमें सेक्शन 200 के तहत प्रोविजन डाल देती है कि इंडिया में Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट होना चाहिए। 1935 तक आपने कहानी को देख लिया और फाइनली 1935 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आता है और उसके सेक्शन 200 में Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट की बात करी जाती है। यहाँ तक कहानी क्लियर होगा, है ना। अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं। On first of October 1937 federal court का इनॉग्रेशन होता है दिल्ली में। <clears throat> यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है। और इसमें तीन जजेस का अपॉइंटमेंट होता है और वो कौन-कौन थे? तो देखो चीफ जस्टिस जो कि इंग्लिश मैन थे, सर मॉरिस गोयर जो भी इनका नाम था वो देख लेना आप। उसके बाद दो, देखो यहाँ पे जो ये लिखा हुआ है ना पुशन, हम लोग पुशन, अब पूजी क्या होता है एग्जैक्ट प्रोनाउंसिएशन आप गूगल कर लेना, ठीक है, वो देख लेना। दो और जजेस का अपॉइंटमेंट हुआ था, सर शाह मोहम्मद सुलेमान और मुकुंद रामाराव। इन ये दो तीन, तीन जजेस थे एक्चुअल, एक चीफ जस्टिस और उनके अलावा दो जस्टिस का यहाँ पे अपॉइंटमेंट होता है, दो जजेस का अपॉइंटमेंट होता है। और फाइनली 1937 में आपने देखा, और 1947 में हमारा इंडिया आज़ाद हो जाता है। I hope ये आप सबको पता होगा। फिर 1950 में, 1950 में हमारा Constitution आता है और उसके अंडर आर्टिकल 2, यहाँ पे देखो मैंने लिख दिया आर्टिकल 124 के तहत किसका एस्टैब्लिशमेंट होता है? Supreme Court of India का एस्टैब्लिशमेंट होता है। बेसिकली वो Federal Court अब चेंज हो जाएगा किसमें? Supreme Court of India में।
I hope आपको ये बेसिक बैकग्राउंड ऑफ Federal Court का यदि ये क्लियर हो गया तो आप पूरे कहानी इजीली समझ जाओगे। यदि आप अभी तक यदि ढंग से समझ नहीं आए, एक बार थोड़ा पीछे करके आप फिर से देख लेना, मेरी गारंटी आपको समझ में आ जाएगी। और ये आप बार-बार इस चीज़ को जब देखोगे ना, ये टाइमलाइन जो मैंने यहाँ पे लगाया है बहुत सोच समझ के मैंने लगाया है। और देखो अब ये वीडियोस आपको पसंद आ रहा, अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ आप कमेंट कीजिए। कमेंट जब आप करते हो ना तो देखो एनीवे यूट्यूब से कुछ मिलता है नहीं, आपके कमेंट में जो प्यार मिलता है ना उसकी वजह से मैं वीडियोस बनाता हूँ। सिंपल है। आप जो यूट्यूब में कमेंट करते हो सर इस पे वीडियो बनाओ, इस पे बनाओ, बहुत अच्छा लगता है, जो भी कमेंट करते हो आप, उससे मोटिवेशन मिलता है वीडियो बनाने। देखो अभी मैं आपको दिखाता हूँ, सारा काम खत्म करके मैंने अभी देखो 2:50 हो रहा है, रात के 2:50 हो रहे हैं, अभी मैं आपके लिए वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ। तो सिर्फ और सिर्फ आपके प्यार की वजह से। तो आप प्लीज़ कमेंट करो। कमेंट आप लाइक नहीं भी करते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप कमेंट करो। सॉरी, आप यदि कमेंट करते हो ना मुझे बहुत अच्छा लगता है, मैं एक वीडियो बना डालता हूँ। आपके कमेंट में इतना ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है मुझे, इतना सारा काम है मैं सब छोड़ के वीडियो बनाने बैठ जाता हूँ। तो प्लीज़ आप कमेंट करो, आपके कमेंट की वजह से मैं वीडियोस बनाता हूँ और ये फ्री होता है, बहुत सारे लोगों को हेल्प होता है। चलो देखो अभी मैंने आपको बताया ना, हिस्ट्री जब भी पढ़ते हो तो क्वेश्चन करो। एक क्वेश्चन मैंने यहाँ भी लिख दिया कि आखिर ये जो Federal Court का स्टैब्लिशमेंट हुआ इसके पीछे का रीजन क्या है भाई, है ना? बताओ क्यों एस्टैब्लिशमेंट होना चाहिए Federal Court का, जब हमारे पास already high court of India है, इंडिया में हाई कोर्ट है, sorry high court of India नहीं, इंडिया में यदि हाई कोर्ट है तो आखिर हम Federal Court क्यों करें, है ना? तो मैंने आपको तभी भी रीजन बताया था, अभी भी मैं वही रीजन बताऊंगा। देखो इंडिया से जो प्रीवी काउंसिल का डिस्टेंस है, देखो Federal Court के आने से पहले इंडिया से जो अपील है वो प्रीवी काउंसिल जाता था, है ना। अब Federal Court का एस्टैब्लिशमेंट क्यों हुआ था? अपील देखने के लिए, ताकि जो प्रीवी काउंसिल इतना सारा अपील जाता वो ना जाए, है ना। रीजन क्यों था Federal Court को लाने का? तो सबसे पहले इंडिया से जो अपील प्रीवी काउंसिल जाता है वो बहुत दूर है, प्रीवी काउंसिल इंग्लैंड में है और हम लोग इंडियंस हैं, तो ये डिस्टेंस इतना ज्यादा होने की वजह से अननेसेसरी डिले होता है। कुछ कुछ बहुत सारे केसेस में 4 से 5 साल तक टाइम लग जाता है फाइनल डिस्पोज होने में केस में। फिर आप देखोगे प्रीवी काउंसिल जाना बहुत ज़्यादा महंगा होता था, बहुत ज़्यादा खर्च होता था, ये भी है। और उस टाइम एक चीज़ और इंडिया में क्या हो गया था, इंडियंस के बीच में, मतलब इंडियंस पब्लिक के बीच में लोगों का ये ओपिनियन था कि इंडियन हाई कोर्ट से जो प्रीवी काउंसिल में अपील जाता है, इंडियन हाई कोर्ट से जो प्रीवी काउंसिल में अपील जाता है ये ना हो, यहाँ भी एक तरह का कोर्ट हो जहाँ पे फाइनल अपील जा सके। क्योंकि आप खुद सोचो ना, जो कोर्ट इंग्लैंड में है, यहाँ से जाना उस टाइम पे इतना डिफिकल्ट होता था कि इसको डिस्पोज होने में। और एक चीज़ ध्यान ही आपको रखना है, प्रिवी काउंसिल कोई ट्रिब्यूनल नहीं था, कोई कोर्ट नहीं था, वो एक तरह का एडवाइजरी बॉडी हुआ करता था जो कि किंग को एडवाइस देता था, है ना। याद है ना आपको, मेरे प्रीवियस क्लास में बताया था। खैर चलो उस पर नहीं जाते हैं अभी। तो और देखो उस टाइम क्या हो रहा था, ब्रिटिश एम्पायर जो है वो इवॉल्व हो रहा था। और ब्रिटिश एम्पायर भी कैसा, फेडरल स्ट्रक्चर का। अब यहाँ पे थोड़ा लोचा है भैया, यदि आप पॉलिटी पढ़े होगे तो मेरी बातों को समझ पा रहे होगे। फेडरल स्ट्रक्चर मतलब more than one level of government. More than one level of government का मतलब अभी के हिसाब से आप समझो, आप देखते हो ना दो लेवल का गवर्नमेंट है। स्टेट गवर्नमेंट होता है, जैसे मान लो मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ तो हमारे यहाँ क्या होता है, बिहार स्टेट गवर्नमेंट, नीतीश कुमार जी का सरकार। जैसे आप सेंट्रल लेवल पर देखते हो, सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, मोदी जी का सरकार, है ना, झारखंड गवर्नमेंट, हरियाणा गवर्नमेंट, ये हो गया स्टेट गवर्नमेंट। और सेंट्रल गवर्नमेंट जो पूरे होल इंडिया के लिए, इंटायर कंट्री के लिए होता है, उसको बोलते हैं हम लोग सेंट्रल गवर्नमेंट। तो बेसिकली दो लेवल पर आपने देखा ना, सेंटर एंड स्टेट। तो ये जहां मोर देन वन लेवल को हम लोग बोलते हैं फेडरल स्ट्रक्चर, है ना। तो 1935 से पहले ही हम लोग एक्चुअली हो गए थे। तो समझो 1935 में हम लोग जो है वो यूनिटरी से किसके तरफ शिफ्ट हुए थे, यूनिटरी से हम लोग शिफ्ट हुए थे फेडरल की तरफ। तो फेडरल की तरफ जब आप शिफ्ट होते हो तो पूरे होल कंट्री के लिए एक कोर्ट होना चाहिए। तो ये भी एक रीजन था Federal Court लाने का कि ब्रिटिश एम्पायर जो था, इंडिया जो ब्रिटिश इंडिया था, ये इवॉल्व हो रहा था फेडरल स्ट्रक्चर में। तो यहाँ पे किस चीज का नीड था भाई, Federal Court का, है ना। चलो <clears throat> एक टॉपिक और मैंने ऐसे लगा दिया है कि आप पढ़ो तो आपको थोड़ा मजा आ जाए, इसीलिए मैंने लगाया। देखो अब Federal Court का इंडिया में नीड क्यों था, तो सबसे पहले मैंने आपको जस्ट बताया कि फेडरल स्ट्रक्चर जो इंडिया का था ये इवॉल्व हो रहा था, उसके लिए Federal Court एक चाहिए था। फेडरल स्ट्रक्चर आपने समझ गया। यहाँ पे देखो मैंने मेरे जस्ट पिक्चर्स नीचे यहाँ पे देख रहे होगे princely state of British India. आप देखो यहाँ पे सेंट्रल प्रोविंस दिख रहा होगा आपको, मद्रास दिख रहा होगा, बंगाल प्रोविंस दिख रहा होगा, बिहार दिख रहा होगा आपको, यूनाइटेड प्रोविंस दिख रहा होगा, पंजाब दिख रहा होगा, सिंध दिख रहा होगा। ये सारे प्रोविंस एक हो गए आपको। इन सब प्रोविंस में जो गवर्नमेंट होगा उसको बोलेंगे प्रोविंशियल गवर्नमेंट, और एक होगा स्टेट गवर्नमेंट। तो देखो दो लेवल पर गवर्नमेंट हो गया ना। तो उस टाइम पे इंडिया कैसा हो गया, फेडरल स्ट्रक्चर हो गया ना। तो पूरे इंडिया के लिए गवर्नमेंट चाहिए ना, तो उसी को, इसी के लिए हम लोग फेडरल कोर्ट्स को लाए थे। खैर चलो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 क्या करता है, इंडियन गवर्नमेंट स्ट्रक्चर को अभी जस्ट मैंने बताया था थोड़ा सा चेंज करता है। कैसे? यूनिटरी से हम लोग हो जाते हैं फेडरल। यहाँ पे दो वर्ड है, यूनिटरी, जहाँ पे सिंगल गवर्नमेंट, जहाँ पे सिंगल गवर्नमेंट, जैसे मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट, ये हो गया एक गवर्नमेंट, जहाँ पे दो गवर्नमेंट मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट और प्रोविंशियल गवर्नमेंट, जहाँ पे दो गवर्नमेंट होगा वो हो गया फेडरल। यूनिटरी मतलब सिंगल, फेडरल मतलब मोर देन वन, ठीक है। चलो I hope इसमें कोई प्रॉब्लम आपको ना हो। देखो जब दो लेवल का होगा, जब आपका जो गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर है वो दो लेवल का है, जैसे हमारे यहाँ भी सेंट्रल और स्टेट है, तो कभी-कभी आप सुनते होंगे सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो जाता है, डिस्प्यूट हो जाता है। तो सेम उस टाइम भी होता था सेंटर और प्रोविंसेस के बीच में डिस्प्यूट। तो अब सेंटर और मतलब फेडरेशन और बेसिकली आप ये समझो सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के बीच में इधर डिस्प्यूट हो जाता है, तो अभी हमारे यहाँ Supreme Court होता है ना, सेम उसी तरह से उस टाइम भी इस चीज का जरूरत था। मान लो इंडिया को तो आप चेंज कर रहे हो, यूनिटरी से फेडरल बना रहे हो, दो लेवल बना रहे हो ना इंडिया को, जब इन दोनों के बीच में मान लो कोई डिस्प्यूट हो गया तो कहाँ जाएगा, कौन सुनेगा, तो उसके लिए होगा Federal Court. समझ में आ रहा भाई? यही यहाँ पे इतना सारा बात लिखा हुआ है ना। और ये देखो यहाँ पे एक लाइन लिखा हुआ है, finally on twenty fifth January 1950 Supreme Court of India took the role of the federal court. मैंने बताया था ना आपको, ये जो Federal Court है ये चेंज हो जाएगा 1950 में, किसमें, Supreme Court. सबसे सिंपल आपको समझना है तो। अब हम लोग पढ़ेंगे एस्टैब्लिशमेंट ऑफ Federal Court, ठीक है। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं एस्टैब्लिशमेंट ऑफ Federal Court. बहुत इजी टॉपिक है, कुछ दिमाग नहीं लगाना। अभी आपने जस्ट देखा Federal Court का जो एस्टैब्लिशमेंट होता है वो कैसे होता है भाई, अभी जस्ट देखा आपने। Federal Court का सर एस्टैब्लिशमेंट होता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, और इसमें सेक्शन 200 में प्रोविजन था। सिंपल, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, कोई दिमाग ही नहीं लगाना है। और Federal Court जाके एस्टैब्लिश कब होता है फाइनली, 1 अक्टूबर 1937, और इसके जजेस ये ये थे, ठीक है। चीफ जस्टिस मॉरिस गोयर थे, chief justice of federal court. और इसको हम लोग बोलते थे रिकॉर्डेड कोर्ट, क्योंकि सब कुछ यहाँ पे रिकॉर्डेड होता था, ये हम लोग इसलिए बोलते थे, ठीक है। दिल्ली में था ये सब, सब पता है आपको, यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलो अब हम लोग देखेंगे अपॉइंटमेंट्स ऑफ जजेस, ठीक है, अपॉइंटमेंट्स ऑफ जजेस in federal court. Federal court में हम लोग पढ़ेंगे अब अपॉइंटमेंट्स ऑफ जजेस।
हम्म। देखो चीफ जस्टिस जो थे, चीफ जस्टिस का नॉमिनेट करते थे his majesty, मतलब क्राउन के द्वारा नॉमिनेट होगा चीफ जस्टिस, सिंपल। और इनका एज लिमिट कितना हो गया भाई, 65 ईयर, ठीक है। और ये कब तक चीफ जस्टिस रह सकते हैं या फिर जजेस रह सकते हैं, ये लोग रह सकते हैं 65 ईयर तक, ठीक है। <clears throat> देखो यदि अब, अब यहाँ पर आप सिंपल समझो, दिमाग लगाना है, यदि his majesty मतलब क्राउन यदि नॉमिनेट कर रहा है जजेस को तो वो रिमूव भी कर सकता है, सिंपल है, राजा का ही चलता था सब कुछ। तो यदि प्रिवी काउंसिल का जुडिशियल जो कमेटी होता था, प्रिवी काउंसिल का जो जुडिशियल कमेटी, उसके रिकमेंडेशन पे यदि his magistrate चाहे तो वो किसी भी जज को उसके ऑफिस से निकाल सकता है, चाहे उसके मिसबिहेवियर के लिए हो, उसके मेंटल और फिजिकल के लिए हो। कोई मान लो मेंटल फिट नहीं है, ठीक है, कोई दिमागी फिट नहीं है, फिर फिजिकली फिट नहीं है, या वो मिसबिहेव कर रहा है, तो उस केस में उस जजेस को किंग उसको रिमूव कर सकता है, ठीक है। किसके सजेशन पे? प्रिवी काउंसिल के जुडिशियल कमेटी। आपको याद है ना, प्रिवी काउंसिल का जुडिशियल कमेटी होता था, 4 मेंबर होते थे, 4 का कोरम होता था, I hope 2 को his majesty nominate करते थे। खैर चलो उस पर नहीं जाना अभी हम लोग को। Federal Court आपने देख लिया। Federal Court का टोटल स्ट्रेंथ क्या था उस टाइम पे जब एस्टैब्लिशमेंट हुआ था, तो एक चीफ जस्टिस होंगे, उनके अलावा 6 अदर जजेस होंगे, 6 अदर जस्टिस होंगे, ठीक है। ओ सॉरी सॉरी, Federal Court में एक चीफ जस्टिस होंगे और जो राजा थे वो not more than 6, ठीक है, 6 से ज्यादा जज-, जस्टिस को वो चूज नहीं कर सकते थे। किंग के पास पावर था, वो चाहे तो जजेस का नंबर रेज कर सकता है, ठीक है। I hope इतना पता होगा, किंग के पास पावर था, वो चाहे तो जजेस का नंबर रेज कर सकता है। अब हम देखेंगे क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया जजेस के लिए, है ना। ये सब बहुत इजी टॉपिक है, आप नॉर्मल जब आपको ये पीडीएफ मिलेगा उसमें भी आप पढ़ सकते हो, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं पढ़ सकते हम लोग। चलो <clears throat> qualification क्या क्या चाहिए आपको, तो सबसे पहले हाई कोर्ट, आपको मैंने बताया था ना 1861 में, 1861 में इंडियन हाई कोर्ट एक्ट आया था, और ये एक्ट दो कोर्ट यहाँ पे चलता था, Supreme Court और यहाँ पे चलता था सदर अदालत। इन दोनों का अमेगले, अ, दोनों को मिला के बनाया गया था हाई कोर्ट्स, ठीक है। यदि आप हाई कोर्ट्स में जज हो और आपके पास 15 ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप क्या बन सकते हो, Federal Court का जज। Federal Court का जज बनने के लिए कितने साल का एक्सपीरियंस चाहिए, 15 ईयर का एक्सपीरियंस। या फिर आप बैरिस्टर या फिर एडवोकेट हो और आपके पास 10 साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप बन सकते हो जजेस Federal Court का। और ये या फिर आप हाई कोर्ट का प्लीडर हो, कितने साल का एक्सपीरियंस आपके पास, 10 साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप बन सकते हो।
अब देखो हम लोग पढ़ेंगे चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट, है ना। चीफ जस्टिस का अपॉइंटमेंट <coughs> जिस पर्सन के पास या एज ए लॉयर या फिर as a advocate pleader high court में 15 ईयर का एक्सपीरियंस है तो वो अपॉइंट हो सकता है एज ए जज। अब हम लोग देखेंगे सैलरी गिवन टू दी जजेस, क्या सैलरी दिया जा-, दिया जाता था जजेस को, अब हम लोग ये पढ़ने वाले हैं, है ना। देखो जजेस जो थे Federal Court के, इनको सबसे पहले अलाउंस जो सैलरी होता है दिया ही जाता था। फिर उनके पास ये भी अधिकार था जब चाहे वो छोड़ सकते हैं। फिर उनको his majesty time to time उनका पेंशन इधर उधर करते थे। ये इस, इस पे ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना। जस्टिस को, चीफ जस्टिस को पे किया जाता था, चीफ जस्टिस को पे किया जाता था seven thousand per month, seven thousand rupees per month. और जो अदर जजेस होते थे उनको five thousand rupees per month. बहुत सिंपल है ये पीडीएफ, जब आप पढ़ोगे तो आपको समझ में आएगा, कोई ऐसा कुछ नहीं है कि समझ में नहीं आएगा। <coughs> यहां से थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं अब, jurisdiction of the federal court, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है। हम लोग जुरिस्डिक्शन पढ़ने वाले हैं, इसको हिंदी में क्या बोलते हैं हम लोग, क्षेत्र अधिकार, ठीक है। <clears throat> Federal Court का देखो, Federal Court के पास तीन जुरिस्डिक्शन था, एक ओरिजिनल, एक एपिलेट और एक एडवाइजरी जुरिस्डिक्शन। देखो नाम से क्लियर है, ओरिजिनल। आपने क्या पढ़ा था 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, ये एक्ट क्या करता है, 1935 का जो इंडिया को चेंज करता है, ऑल्टर करता है इंडिया का स्ट्रक्चर में, मतलब यूनिटरी से फेडरल, फेडरल मतलब मोर देन टू लेवल, है ना, टू लेवल। अब मान लो टू लेवल है तो बहुत सारा प्रोविंस होगा, जैसे आपने पढ़ा था यूनाइटेड प्रोविंस, सिंध, पंजाब पढ़ा था आपने, पढ़ा था ना, बंगाल, बिहार, उड़ीसा, जो भी है। अब मान लो इन सब के बीच में, किसी के बीच में, दोनों के बीच में डिस्प्यूट हो गया, तो वो डिस्प्यूट कहाँ सॉल्व होगा? तो ये भी डायरेक्ट पावर किसके पास था, Federal Court के पास। यदि दो फेडरल यूनिट्स के बीच में यदि कोई किसी भी तरह का डिस्प्यूट हो गया तो वो डायरेक्ट कहाँ जा सकता है, Federal Court. या फिर मान लो सेंट्रल गवर्नमेंट के बीच में या कोई, कोई प्रोविंस के बीच में डिस्प्यूट हो गया तो वो भी कहाँ जा सकता है, Federal Court. आप समझ रहे हो, ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन जो था, मान लो किसी फेडरेशन के बीच में या फिर उसके यूनिट के बीच में, फेडरल यूनिट के बीच में, फेडरेशन मतलब पूरे इंडिया पे जो गवर्नमेंट होगा उसके, और किसी प्रोविंस के बीच में यदि किसी भी तरह का डिस्प्यूट हो गया तो वो कहाँ जाएगा, वो जाएगा भैया जी Federal Court. I hope ये आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एक और देखो, आपने पढ़ा था ना उस टाइम यदि कोई ब्रिटिश इंडिया को ज्वाइन करना चाहे तो उसको एक डॉक्यूमेंट साइन करना पड़ता था, इंस्ट्रूमेंट ऑफ एसेसन बोलते थे। इंस्ट्रूमेंट मीन्स होता है डॉक्यूमेंट, ठीक है। एक डॉक्यूमेंट उसको साइन करना होता था, उस डॉक्यूमेंट से वो ब्रिटिश इंडिया फेडरेशन का वो पार्ट हो सकता था। ब्रिटिश इंडिया फेडरेशन का पार्ट यदि किसी को बनना होता था तो ये एसेशन आपको साइन करना पड़ता था, ठीक है। अब मान लो उसमें किसी भी तरह का डिस्प्यूट हो गया तो वो डायरेक्ट केस कहाँ जा सकता है? Federal court. एसेशन वाला फिर या फिर किसी तरह का एग्रीमेंट वाला इशू है जिसमें कि फेडरेशन का रोल है, कंट्री का रोल आ रहा है, तो उस केस में आप डायरेक्ट डिस्प्यूट कहाँ ले जा सकते हो? Federal court. एकदम सिंपल और इजी लैंग्वेज मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग पढ़ने वाले हैं एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन, है ना। एपिलेट ज्यूरिसडिक्शन सिंपल है, हाई कोर्ट से जो अभी अपील होगा आप कहाँ जा सकते हैं हम लोग, सिंपल है। हाई कोर्ट का अपील कहाँ जाएगा भैया? Federal court. चलो इसमें ज्यादा दिमाग नहीं लगाना। एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन नाम से क्लियर है। अब ये क्या कर सकता है, एडवाइजरी ज्यूरिसडिक्शन इनके पास है, तो किसी भी तरह का यदि मान लो लॉ पे क्वेश्चन हो रहा है तो उसको एडवाइस कौन करेगा? Federal court. सिंपल है। अब Federal Court से अपील कहाँ जाएगा? प्रिवी काउंसिल। इसमें भी दिमाग नहीं लगाना, बहुत सिंपल है। यहां से जो भी अपील होगा कहाँ जाएगा भैया? यहां से जो भी अपील होगा वो कहाँ जाएगा? <clears throat> Privy council, ठीक है। यदि Federal Court का आ, आप डिसीजन से खुश नहीं हो तो कहाँ जा सकते हो आप? प्रिवी काउंसिल जा सकते हो। लेकिन आपको यहाँ ध्यान रखना है, यदि Federal Court कोई जजमेंट दे दिया है, कोई जजमेंट दे दिया तो उसमें ये दो केस लगेगा, इसमें कुछ ज़्यादा ऐसा दिमाग आपको नहीं लगाना है। बस सिंपल ये समझो, यहाँ से अपील के लिए इतना सारी बात नहीं है आपको ध्यान में रहने वाली है ना, यहाँ लिख के भी कोई फायदा नहीं। मुझे पढ़ाना था, कुछ, कुछ लोगों को एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन चाहिए इसलिए मैंने कुछ कुछ ऐड कर दिया है। बट यदि आप एग्जाम पर्सपेक्टिव से देख रहे हो तो बस ये दो पॉइंट आपको लिख देना, अपील टू प्रिवी काउंसिल में कि appeal from the decision of federal court ले टू the privy council, बस बात खत्म, that's all. इतना लिख देना, appeal from the decisions of the federal court ले टू the privy council, बस that's all. इससे ज्यादा दिमाग नहीं लगाना आपको। <clears throat> हाँ ये देखो, ये तो आपको पता ही है, Federal Court फंक्शंस अनटिल कब तक? जब तक इंडियन Constitution फोर्स में नहीं आता है तब तक। ये देखो हम लोग आजाद कब हो गए थे? 1947 में, लेकिन तब भी ये कोर्ट चल रहा था और ये कोर्ट तब तक चला जब तक इंडियन Constitution फोर्स में नहीं होता, जब तक इंडियन इंडियन Constitution जब तक इन्फोर्स नहीं होता तब तक ये कोर्ट चलते रहता है। फिर फाइनली ट्वेंटी सिक्स ऑफ जनवरी 1915 तब से Supreme Court हमारा चलना स्टार्ट हुआ। ये सब है। <clears throat> चलो, federal court was also called court of record, ये सब हम लोग को पता है, सब सब पता है हम लोग। हाँ एक चीज़ यहाँ पे देखो, Federal Court के पास ना, Federal Court के पास पावर था। अच्छा ये क्या लिखा हुआ देखो, civil and civil and judicial authority throughout the federation, मतलब ये जो आप पूरा इंडिया देखते हो ना, ये ब्रिटिश इंडिया का जो फेडरेशन है वहाँ पे ये सिविल और ये authority throughout the India federation, मतलब ये Federal Court को हेल्प एड का मतलब यहाँ हो गया, हेल्प कर सकता है, ये सब है। आप यहाँ पे ये देखो, ये वाला थोड़ा इंपॉर्टेंट है, ठीक है, आप इसको ध्यान भी रख सकते हो। <clears throat> It was empowered to make rules, ठीक है। जैसे अभी आप देखते हो ना हाई कोर्ट या फिर Supreme Court में किस तरह का प्रोसीजर होगा, प्रैक्टिस के लोग खुद से रूल्स बना सकते हैं, तो वैसा ही पावर Federal Court को भी दिया गया था कि वो रूल्स बना सकता है अपने प्रैक्टिस और प्रोसीजर के लिए कि किस तरह से प्रोसीजर फॉलो होगा हाई कोर्ट में, जैसे अभी होता है ना, तो सेम उसी तरह से किस तरह का प्रोसीजर फॉलो होगा Federal Court में, किस तरह का प्रैक्टिसेस होगा, उसके लिए Federal Court को एम्पावर करा गया था कि वो रूल्स बना सकते हैं, लेकिन कब? जब गवर्नर जनरल का उस पर अप्रूवल हो जाए, ठीक है, गवर्नर जनरल का अप्रूवल के बाद ही। उस टाइम तो वायसराय होते थे, तो वायसराय का अप्रूवल। और जो लॉ डिक्लेयर्ड होगा Federal Court के, जैसे अभी देखते हो Supreme Court के द्वारा जो भी लॉ डिक्लेयर होता है वो सारे सबऑर्डिनेट कोर्ट पे बाइंडिंग होता है। तो एग्जैक्टली वैसा ही था ब्रिटिश इंडिया पे। ब्रिटिश इंडिया में जो भी सबऑर्डिनेट कोर्ट था वो हर एक सबऑर्डिनेट कोर्ट पे ये Federal Court का डिसीजंस बाइंडिंग होगा। यदि आपको लेक्चर अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप लाइक कीजिए वीडियोस को, चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए। और यदि आपको पीडीएफ चाहिए, जो भी अभी मैंने पढ़ाया है उसका पीडीएफ चाहिए, अभी और भी कुछ, आप ये Lawyer Prashant लिख सकते हो, टेलीग्राम का ही ये स्क्रीनशॉट है, आप जाके यहाँ मुझे सब्सक्राइब भी कर सकते हो। और देखो यहाँ पे देख रहे हो ना, इस तरह से मैं यहाँ पे डालते रहता हूँ पीडीएफ, आपको यहाँ से ईजिली मिल जाएगा। Thank you so much for watching my videos. और आपको यदि मेरे से कनेक्ट करना है, किसी भी तरह का क्वेरीज है, कोई भी बात करना है, तो यहाँ पे आप मुझे कर सकते हो। ये मेरा इंस्टा आईडी है, यहाँ आप यहाँ कर सकते हो। ये मेरा मेल है और ये मेरा WhatsApp है, आप यहाँ भी मुझे पूछ सकते हो। Thank you so much for watching my videos.